नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल PM RASOI में। आज मैं व्रत वाले साबूदाने के बड़े बनाऊँगी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए देखिए मैंने इसे किस तरह से बनाया है। एक कटोरी मैंने भीगे हुए साबूदाने लिए हैं। दो आलू को उबालकर छीलकर मैंने मैश कर लिया है। एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने बारीक काटा है। धनिया की पत्ती को धोकर बारीक काट लिया है। तीन चार हरी मिर्च को मैंने बारीक काटा है। दस बारह काली मिर्च को मैंने पीस लिया है। एक चम्मच सेंधा नमक ले लिया है। अब हम साबूदाने को थाली में पलट लेते हैं और इसमें मैश किए हुए आलू को भी डाल देंगे। ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च, धनिया की पत्ती बारीक काट के जो मैंने रखी थी, ये अदरक बारीक कटी हुई और काली मिर्च और ये सेंधा नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। अब हम इसे हाथों से अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इसे हमें बिल्कुल अच्छी तरह से मिलाना है। तो ये थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा है, इसमें हम थोड़ा सा पानी मिलाएँगे। तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अगर आपको ये ज़्यादा सूखा लगे तो आप थोड़ा सा पानी और डाल दीजिए। ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है, नहीं तो बड़े अच्छे नहीं बनेंगे, गीला हो जाएगा तो। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है और इसे हमें हाथों से बिल्कुल अच्छी तरह से मैश करते हुए एक साथ कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह करने से बड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे, क्योंकि ये आलू और साबूदाना एक साथ अच्छी तरह से मैश हो जाएँगे। तो मैंने इसे अच्छी तरह से मैश कर लिया है और अब इसे जो बड़े हैं बहुत अच्छे बनेंगे। तो इसे हम थोड़ी देर रख देंगे और बड़ों के लिए चटनी तैयार कर लेंगे। तो चटनी बनाने के लिए मैंने भुनी हुई मूंगफली ले ली है। इसके छिलके मैंने निकाल दिए हैं और इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लेते हैं। तो मैंने डाल दिया है और एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और धनिया की पत्ती, स्वाद अनुसार नमक, सेंधा नमक है ये, और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। आप चाहें तो इसमें दही या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं।
तो मैंने इसे पीस लिया है। ये देखिए, और अब हम बड़े बना लेते हैं। तो पहले हम हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे ताकि बड़े जो हैं हाथों में चिपके ना। और इसकी अब हम नींबू के आकार की एक लोई लेंगे और इसे हाथों से दबाते हुए गोल करेंगे। तो इस तरह हमें गोल कर लेना है और इसे थोड़ा सा चपटा करना है। तो ये देखिए मैंने चपटा कर लिया है। अब हथेलियों से हमें इसे किनारे किनारे से इस तरह दबाते हुए बढ़ा लेना है। बीच में हमें थोड़ा सा मोटा ही रखना है और हम बीच में इसमें होल करेंगे। ये देखिए इस तरह से, इसी तरह से हम सारे बड़े बना लेंगे। तो मैंने गैस जलाकर कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल गरम है, अब हम इसमें बड़े फ्राई कर लेंगे। तो बड़ों को हमें थोड़ा सा रुक रुक कर डालना है ताकि ये एक दूसरे से चिपके ना। और जब तक ये थोड़ी अच्छी तरह से फ्राई ना हो जाए, हमें इन्हें अलटना पलटना नहीं है। इसी तरह से हमें थोड़ी देर इन्हें फ्राई होने देना है। और बड़ों को हमें बिल्कुल धीमी आंच में फ्राई करना है, नहीं तो ये ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। तो ये देखिए अब पलटने के लायक हो गए हैं। अब हम इन्हें पलट लेंगे। तो इन्हें हमें दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये देखिए कितने बढ़िया बड़े बने हैं। इसी तरह से हमें सारे बड़ों को फ्राई कर लेना है। आप भी इस नवरात्रि पे ये बड़ों को बनाकर जरूर ट्राई करें। यकीन मानिए ये खाने में लाजवाब होते हैं। इसे गर्मा गर्म चटनी के साथ सर्व करिए, आप खाइए, फैमिली को भी खिलाइए। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपीज पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन की बटन जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।